उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा in the high court of judicature at Allahabad. ये पीडीएफ है ऋषभ मिश्रा की टीम का, जो कि डबल बेंच में आंसर की प्रक्रिया। आपको और आपके परिवार को नागपंचमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। भगवान भोलेनाथ आपकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण करें। तो उत्तर कुंजी प्रकरण उनहत्तर हजार कल ऋषभ मिश्रा वाले केस में डिवीजन बेंच में अमित भदौरिया सर की तरफ से एप्लीकेशन फाइल की गई है। अगले हफ्ते केस की लगने की संभावना है और उसी से संबंधित जो कि याची लिस्ट है, जिसका पीडीएफ यहाँ पे सेंड किया गया है कि चेक कर लिया जाए, कोई किसी प्रकार का गलती ना हो। पीडीएफ से पहले एक विशेष विनती, टारगेट विद are के चैनल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती संबंधित सभी छोटी बड़ी लेटेस्ट न्यूज को आप तक पहुँचाने के लिए तत्पर है। हम आपको बता दें कि हमारे चैनल पर किसी भी प्रकार की याची बनाने का कोई भी कार्य नहीं किया जाता, न कोई इस कार्य से जुड़े हैं। आपको यह भी इंफॉर्मेशन जो भी दिया जा रहा है उस शिक्षक भर्ती का एक पार्ट होने के कारण ही बताया जा रहा है। तो यहाँ पे याची संबंधित जो पीडीएफ आपको दिखाया जा रहा हो वो सिर्फ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से रिलेटिव होने के कारण बताया जा रहा है, ताकि आपको ऐसा न लगे कि याची बनाने के लिए किया जा रहा है। ओके, धन्यवाद। तो आंसर की प्रकरण में जैसे कई क्वेश्चन विवाद में चले गए हैं, जिसमें से टॉप फाइव क्वेश्चन विवादित हैं और उस विवाद में एक बार गवर्नमेंट की तरफ से भी बहस किया गया था, जिसमें पीएनपी ने मानने से इनकार कर दिया कि कोई क्वेश्चन गलत है। तो ये पहली बार जब इलाहाबाद हाई कोर्ट में गया था तो यहाँ पे सिंगल बेंच ने आर्डर अभ्यर्थियों के पक्ष में दिया, डबल बेंच ने आर्डर सरकार की ओर कर दिया। फिर सुप्रीम कोर्ट से ये आर्डर यहाँ पे आ गया है कि आप डबल बेंच में जाकर के ही मैटर को सुलझाएं। तो यहाँ पे याची जो बने हैं ये पीडीएफ लगभग जो है बावन पेज का है, जिसमें जो अभ्यर्थी हैं जिन्हें आपत्ति है आंसर की पे, तो उन्होंने याचिका में याची बने हुए हैं, उन्हीं का लिस्ट है। इस लिस्ट को टीम ने सोशल मीडिया पे डाला था तो वहीं से लिया गया है, ताकि ये पता कर सके कि अगर आपका कोई गलती है तो उसे सुधारा जा सके। फिलहाल याची बनाने का कोई कार्य इस समय नहीं हो रहा है उनके द्वारा, और हमारा कर्तव्य है कि हम सभी प्रकार के अपडेट उनहत्तर हज़ार से संबंधित आपको देते रहें। तो यहाँ पे देखिए पहले क्रमांक पे जो याची बने हैं वो है अभिषेक श्रीवास्तव, यहाँ पे इनका रोल नंबर है और यहाँ पे बताया भी गया है असिस्टेंट टीचर के लिए। तो इन लोगों ने आंसर की प्रकरण पर चैलेंज किया है कि ये क्वेश्चन पर विवाद है, जिसमें संविधान के क्वेश्चन है, संविधान क्वेश्चन के बाद परिभाषा वाली क्वेश्चन है और परिभाषा वाले के बाद क्वेश्चन जो है वो है प्रति व्यक्ति आय पे। इसके अलावा जो सबसे अधिक विवादित है, जिस पर हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी कह चुके हैं कि ये वाले क्वेश्चन पे श्री गोरखनाथ जी ही सही है, लेकिन मत्स्येंद्र नाथ जी माना गया है पीएनपी के द्वारा। उसके बाद कोर्ट में चैलेंज के बाद भी उन्होंने अपने अनल प्लग किताबों से बता दिया कि मत्स्येंद्र नाथ है, जो कि मानक बुक नहीं थी, उसमें भी दिखा दिया। तो यहाँ पे टोटल बावन पेज में जो याची बने हैं, चौदह नंबर पे सुरेश कुमार है। ये याची लिस्ट पूरी कंप्लीट है, लगभग 500 से ऊपर कई पीडीएफ में है, लेकिन आपको मुख्य पीडीएफ हम दिखा दे रहे हैं ताकि यहाँ पे अगर कोई भी गलती हो तो आप उसको सुधार सकें। तो ये उनहत्तर हज़ार रिलेटिव सभी पीडीएफ जो कि बावन पेज में है। यहाँ पे आंसर की पर काफ़ी विवाद चल रहा है, जिसमें अब डबल बेंच में आपको जैसा कि पता है अगले हफ्ते सुनवाई होनी है, क्योंकि यूजीसी को रिफ़र करने के बाद क्वेश्चन डबल बेंच ने रोक लगा दिया था, नहीं तो यूजीसी उस क्वेश्चनों पर अपना पूरा विस्तार से प्रक्रिया दे प्रतिक्रिया देता, लेकिन रोक लगने के कारण यूजीसी रेफर नहीं हो पाया था। यहाँ पे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती संबंधित पूरी पीडीएफ है, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। और इस याचिका में ये भी बताया गया है कि इन लोगों का गुणांक हाई है, लेकिन एक नंबर दो नंबर से रुकने के कारण ये बाहर हैं। अगर एक दो नंबर हो जाता तो ये भी चयनित लिस्ट में होते हैं, क्योंकि इनकी एक वजह एक वजह एक नंबर की वजह से ही ये लोग बाहर हो गए हैं। इसमें से बीटीसी, बीएड और शिक्षा मित्र भी हैं, क्योंकि एक नंबर दो नंबर के कारण ही काफ़ी लोग बाहर हैं। और यहाँ पे गवर्नमेंट ने उन क्वेश्चनों पर पीएनपी के माध्यम से स्पष्ट रूप से मना कर दिया है। तो ये पूरी लिस्ट है, काफ़ी लंबी है। अगर आपको ये लिस्ट चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकती हैं। धन्यवाद, thank you. और एमआरसी पर विरोध भी तीव्र हो चुका है। अब दिल्ली जाने की भी पूरी तैयारी कंप्लीट हो चुकी है। जैसा कि बताया जा रहा है कि चयन सूची बदल के रह गई, बस एक बार अपनी भीड़ को आयोग के सामने दिखा दो, जिसे आयोग खुल के एक्शन ले, क्योंकि ओबीसी विभाग भी एमआरसी पर एक्शन ले चुका है। इसलिए अब प्रदर्शन करने के लिए हर जिले से अभ्यर्थी दिल्ली जा रहे हैं। वहीं शिक्षक भर्ती मामले में शिक्षा विभाग नहीं दे रहा है जानकारी। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में विभिन्न अनियमितताओं को लेकर बिजनौर निवासी शक्ति सिंह ने सूचना के अधिकार के तहत जानकारी मांगा, लेकिन जानकारी नहीं दी गई। शिक्षक भर्ती में पारदर्शिता नहीं होने पर अभ्यर्थियों में रोष है। अभी शिक्षक भर्ती के मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। चयन सूची में पारदर्शिता नहीं होने के कारण अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने भी भर्ती पर रोक लगाकर रखी है।
उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में सरकार की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। मामला काउंसलिंग के पहले ही दिन कोर्ट में पहुँच गया। तत्काल प्रभाव से काउंसलिंग रोक दी गई। अभी मामला कोर्ट में यही विचाराधीन है। इसी बीच बिजनौर के शक्ति सिंह ने विभिन्न बिंदुओं को लेकर जन सूचना अधिकार के तहत 12 जून को बेसिक शिक्षा निदेशालय लखनऊ से सूचना मांगी। उसका जवाब न मिलने पर उन्होंने बताया कि 20 जुलाई को प्रथम अपीली अधिकारी बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद से गुहार लगाए। शक्ति सिंह का कहना है कि सरकार ने इस चयन सूची को प्रकाशित करने में पारदर्शिता नहीं बरती, जिसके चलते आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों में रोष है। उन्होंने सूचना मांगी कि चयन सूची में न्यूनतम कितने अंक वाले अभ्यर्थियों का चयन आरक्षित और अनारक्षित वर्ग में किया गया है या नहीं दर्शाया गया है। इसके अतिरिक्त चयन सूची में अंतिम गुणांक को भी नहीं दिखाया गया है। शक्ति सिंह ने बारह जून को विभाग से सूचना चाहिए, लेकिन सूचना न मिलने पर उन्होंने प्रथम अपील प्रयागराज में बीस जुलाई को कर दी। अगर अब भी शिक्षा विभाग जवाब नहीं देता तो वह राज्य सूचना आयोग को दरवाजा खटखटाएँगे। शक्ति सिंह ने बताया कि चयन सूची में पारदर्शिता नहीं होने के कारण अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने भर्ती पर रोक लगा दी है। अन्य पिछड़ा आयोग ने भी भर्ती प्रक्रिया को कुछ बिंदुओं पर शिक्षा विभाग से स्पष्टीकरण मांगा था, लेकिन कोई जवाब नहीं दिया गया। और ये एमआरसी टीम के द्वारा जारी किया गया है मंजिल 28 जुलाई राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग। तो यहाँ पे पहुँचने के लिए पूरा पता दिल्ली का दिया गया है। और टीम के द्वारा भी कहा गया है जिला वरीयता का फॉर्म जरूर लेके आएँ जो लोग साथ चल रहे हैं दिल्ली। और लोग इस पर भी गुस्सा प्रकट कर रहे हैं कि डब्ल्यू की सुनवाई के लिए तीन दिन और एमआरसी के लिए चार सप्ताह का समय दिया गया है, आखिर क्यों?